एक छोटे से गाँव में राजू और मोहन नामक दो दोस्त रहते थे। वे दोनों बचपन से एक दूसरे के साथ हर पल खेलते और मिलखुले रिश्ते से जुड़े थे। जैसे जैसे वे बड़े होते गए, उनकी दोस्ती भी और मजबूत होती गई। एक दिन राजू को एक प्यारी सी बिल्कुल नई चीज मिली। यह उसका पसंदीदा खिलौना बन गया। मोहन भी बहुत इकरार करने लगा कि उसे उस खिलौने का उपयोग थोड़ा दे दे। लेकिन राजू ने अपना खिलौना देने से इनकार कर दिया। मोहन बहुत निराश हो गया। जब मोहन की माँ ने उसे दुखी देखा तो उन्होंने उसे एक सबक सिखाया। माँ ने कहा, बेटा, सच्चे मित्र कोई वस्तुएँ नहीं होती। वे तो एक दूसरे के साथ समय बिताने और एक दूसरे की मदद करने में खुशी महसूस करते हैं। एक सच्चा मित्र हमेशा तुम्हारे साथ होगा, चाहे वह खिलौना हो या न कोई और चीज। मोहन ने अपनी माँ की बात को समझा और वह राजू के पास गया। उसने राजू को गले लगा लिया और कहा, राजू, तू मेरा सच्चा मित्र है। तेरे पास जो खिलौना है वह मेरे लिए ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। हमारी मित्रता इससे कहीं बड़ी है। राजू ने मोहन की दोस्ती की सराहना की और उसने अपना खिलौना मोहन को सौंप दिया। दोनों बच्चे खुशी खुशी मिलकर खेलने लगे। उन्होंने समझा कि सच्ची मित्रता ही वह अमूल्य खजाना है जो कभी खत्म नहीं होता। इस कहानी का सीख यह है कि वस्तुएँ हमें खुशी दे सकती हैं, लेकिन सच्चे मित्र हमें असली खुशी और समृद्धि का एहसास कराते हैं।